हेलो स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे हमारे Sample Question Paper का क्वेश्चन नंबर 11, ठीक है। और इसके जो पहले वाले क्वेश्चन है उनकी वीडियोस मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, तो आप चाहें तो I button पर क्लिक करके भी देख सकते हो और प्लेलिस्ट की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, जिसमें आपको ये सारे क्वेश्चंस के सॉल्यूशन मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 में हमको बोल रखा है in the figure if B1 B2 B3 and A1 A2 A3 have been marked at equal distance in what ratio C divides AB। ठीक है, आपको ये हमारे कंस्ट्रक्शन का क्वेश्चन है। आपको ये पूछा है कि जो ए बी में जो सी पॉइंट है वो सी ए बी को किस रेशियो में डिवाइड करता है, ठीक है। तो देखिए क्या होगा, अगर आपने कंस्ट्रक्शन पढ़ा हुआ है उसकी बेसिक आपने जान ली है कि, कि किसी भी लाइन को यदि हमको किसी रेशियो में डिवाइड करना है तो हम कैसे करते हैं, ठीक है। तो जिन लोगों ने नहीं पढ़ा है या जिन लोगों ने पढ़ भी लिखा है वो भी थोड़ा सा एक बार देख लो, है ना। हमारे पास किसी भी लाइन को डिवाइड करने के लिए किसी भी रेशियो में दो मेथड होती थी, ठीक है। एक तो सिंपल जैसे फॉर एग्जांपल मैं लेता हूँ जैसे थ्री रेशियो टू में किसी लाइन को डिवाइड करना है, तो देखो एक तो हमारे पास मेथड क्या थी कि हम उस लाइन को ड्रॉ करें और एक नीचे एक एक्यूट एंगल बनाते हुए एक लाइन बना दें, है ना। वहाँ पे आप जो जिधर मैक्सिमम नंबर होता था हम क्या करते थे उतनी आर्क उसमें लगा देते थे, ठीक है। तो हम क्या करते थे, एक लाइन इसको जो भी लाइन हमारी एंड पॉइंट है उससे जोड़ के फिर जो भी टू रेशियो से डिवाइड करना था हम उसके एक पैरेलल लाइन बना के उसको थ्री रेशियो टू में डिवाइड कर देते थे। एक मेथड तो ये होती है हमारे पास, और एक मेथड और होती है कि यदि आपको किसी भी लाइन को डिवाइड करना है, जैसे थ्री रेशियो टू में डिवाइड कर रहे हैं तो हम क्या करते थे, एक एक्यूट एंगल बना के हमको नीचे बनाना है और एक हम ऊपर ने हमने बना ली, ठीक है। तो हमको क्या करना होता था कि जैसे थ्री रेशियो टू में डिवाइड करना है तो हमने क्या किया, तीन इक्वल distances में यहाँ पे एक आर्क लगा ली, सिमिलरली टू दे रखा है तो टू में हमने ऊपर आर्क लगा ली, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये तीन हो गया और ये हमारे दो हो गए। तो हम क्या करते थे, इस क्योंकि थ्री रेशियो टू में डिवाइड करना है तो थ्री और टू को हमने क्या आपस में ज्वाइन कर दें, तो हमारे पास ये जो लाइन है वो किस में हो जाएगी, हमारी थ्री रेशियो टू में डिवाइड हो जाती थी, ठीक है। तो सिमिलरली यही मेथड हुई है सेकंड वाली हमारी इस क्वेश्चन में, ठीक है। इस क्वेश्चन में भी आपकी ए बी एक लाइन है जो सी इस पॉइंट को डिवाइड कर रहा है। तो देखिए नीचे एक लाइन है जो किस पे डिवाइड कर रही है, यहाँ पे हम देख रहे हैं तो ए एट पे, और ये जो लाइन है ऊपर वाली लाइन को कहाँ पे डिवाइड कर रही है, फाइव पे। तो हमारा रेशियो देखो सिंपल है क्वेश्चन, रेशियो कितना हो जाएगा एट रेशियो फाइव। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर कितना रहेगा, एट रेशियो फाइव। ईजी है, आप कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।